हेलो गाइज, आप लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि एक बड़ा पेपर आज जो है लीक हुआ और लीक होने के बाद में वो रद्द हुआ। इसका क्या रीजन है सभी को पता है कि पेपर लीक हुआ है, लेकिन बहुत सारे छात्र जो है वो गुस्से में हैं और उनका सिर्फ एक ही बात कहना है कि पेपर जो है हर परीक्षाओं में जो है रद्द होता है। उन्होंने जो है सरकार पर भी उंगली उठाई, उन्होंने जो है PNP पर उंगली उठाई और सभी का जो है एक ही बात कहना है कि पेपर जो है लगभग हर एक एग्जाम में लीक होता है लेकिन पेपर रद्द नहीं होता है। इस पेपर को लीक करने का सबसे बड़ा जो मतलब है वो यही है कि ये लोग जो है जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती आने वाली थी सिर्फ और सिर्फ उसी के लिए टाल दिए हैं कि एक महीने बाद अगर दो महीने बाद अगर पेपर होता है तो उसके बाद में जो है तब तक आचार संहिता लग जाएगी और ये भर्ती जो है खत्म हो जाएगी। ये जो है बच्चों ने जो है आरोप लगाए हैं सरकार के ऊपर और PNP के ऊपर, ठीक है। और चलिए हम बात करते हैं कि अगली डेट के बारे में सरकार ने क्या कहा है, PNP ने क्या क्या चीज़ें की है, उन सभी पर हम बात करेंगे। लेकिन जितने भी साथी हैं, चाहे वो बीएड वाले हैं, डीएलएड वाले हैं, जो भी हैं, वो सभी लोग सबसे पहले इस toppers hint चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी चैनल पर आपको बिल्कुल सही तरीके से और सही अपडेट मिलती है। जैसा कि आप सभी को पता है, जैसे ही पेपर लीक हुआ था मैंने तुरंत ही वीडियो मैंने बनाकर डाल दिया था। हालांकि मैं थोड़ा सा व्यस्त था क्योंकि पेपर जो है आ, मैं भी जो है दिलवाने गया था किसी को, तो वहां पर जो है काफ़ी ज़्यादा व्यस्तता होने के कारण भी, और आपने देखा होगा उस वीडियो को जिन लोगों ने देखा था बहुत सारी आवाज़ पीछे से आ रही थी गाड़ियों का, इसलिए क्योंकि मैं हाईवे पर ही खड़ा था। तो चलिए हम बात करते हैं क्या है आज की अपडेट, क्या चीज़ें हैं। सबसे पहले तो हम बात करेंगे, एक ये नोटिस है, ये नोटिस भी आप लोगों ने देख ही लिया होगा। आ, इसमें जो है रद्द करने के बारे में, यानी जो परीक्षा है उसको स्थगित करने के बारे में यहाँ पर सारी चीज़ें बताई गई हैं और भी सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं, तो ये आपने देख लिया होगा। इसमें आप यहाँ पर नीचे आप देख सकते हो और यहाँ पर ये बताया गया है PNP के द्वारा कि जो आपकी दोनों पालियों की परीक्षा थी उनको कैंसिल कर दिया गया है और दोनों पालियों की परीक्षा की अगली तिथि जो है अलग से घोषित की जाएगी, यानी पृथक से घोषित किया जाएगा। अब जो है अगली डेट तो आनी आनी फिक्स है भाई, बिना डेट के थोड़ी पेपर होगा। लेकिन अब यह है कि अब इसमें लगेगा समय, क्योंकि जो है जो PNP वो प्रस्ताव भेजेगी, उसके बाद शासन जो है फिर से साइन करेगा, उसके बाद में ही जो डेट है फिर एडमिट कार्ड हम लोगों का दोबारा से आएगा। एडमिट कार्ड दोबारा से आने के बाद में फिर वही प्रक्रियाएं होंगी जो अभी तक होता चला आया है। तो अब क्या है, इस पर सरकार ने क्या कहा उस पर भी हम लोग बात करते हैं। आप लोग यहां पर देख सकते हो न्यूज चैनल है एबीपी गंगा, इस पे ये बताया गया है कि जो है एक महीने के बाद में जो है परीक्षा दोबारा कराई जाएगी। और यही चीज़ मैंने भी जो है हम लोगों ने जो एनालिसिस किया है या हम लोगों ने जो PNP से बात किया है, आज जो है प्रतियोगी मोर्चा संघ के जो विक्की खान है उन्होंने भी आज PNP में बात किया है और वहां से ये बात बताई गई है कि अभी जो है डेट कोई फिक्स नहीं है, लेकिन एक बात ये तय है कि एक महीने का समय जो है लगेगा पेपर दोबारा करवाने में, क्योंकि उतनी सारी चीज़ें फिर होंगी, फिर पेपर जाएगा, फिर जो है सेंटर को उसी तरीके से जो है बनवाया जाएगा, फिर कोई खाली डेट देखी जाएगी, तो बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो अभी एक महीना तो मान के चलिए कि आप सभी लोगों का जो पेपर है वो एक महीने तक टल चुका है और एक महीने बाद ही आपका पेपर होगा, यानी अट्ठाईस नवंबर को पेपर अगर हुआ है तो पच्चीस दिसंबर के बाद ही पेपर होगा। फिर उसके बाद में एक समस्या और आएगी क्योंकि सीटेट का भी पेपर चलेगा उस टाइम पर, तो दिक्कतें बहुत ज़्यादा होने वाली हैं। तो आगे देखते हैं क्या होता है। बाकी जो भी अपडेट मिलेगी चाहे PNP से चाहे शासन से, आप सभी लोगों को हम बता देंगे। बाकी जो अभी तक की अपडेट मिल रही है उसमें यही मिली है, आप यहाँ देख भी सकते हो, लिखा भी है कि एक महीने बाद होगी परीक्षा, यानी एक महीना तो लगना ही लगना है, इसके पहले नहीं होगा और इससे लेट भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर आपको अपडेट अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना है और जो भी आप लोगों के स्टडी वाले ग्रुप है वहाँ पर वीडियो को जरूर शेयर कर दिया करिए, ताकि सभी लोग जो हैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही अपडेट पा सकें और इधर उधर की जो अफवाहें होती हैं उनसे वो लोग बचे रहें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।